सौरव आप से पसे पतना एरपोट अथवरिटी की तरफ से कुछ कहा गया है इस पूरे मामले पर लेकर लोकल प्रशासन की तरफ से कोई अक्षन लिया गया है कोई चानलों से जवाब ये बिल्कुल रभी अभी तक एरपोर्ट और्थिरिटी के तरफ से कोई जवाब नहीं दिया गया है और अगर सुरच्छा बेवस्था की बात करें तो जो सुरच्छा कर्मी लगाए गये थे बिहार पुलीस के तरफ से उनका यही कहना था कि मेरी जिमेदारी थी बाबा को प वो पटना एरपोर्ट और्थिरिटी की बनती है उन्होंने अपनी जिमेदारी नहीं निभाई है और लेकिन सबसे बड़ी बात है कि हमने 10 से 15 सालों में ऐसा ऐसी जो तस्वीर है ऐसा जो ऐसी जो नजारा है वो आज से पहले कभी नहीं देखा था मानो पटना एरपोर्ट के अंदर रनवे पर ऐसा लग रहा था कि सभी लोग वहाँ पर पहुच गए हैं और एके करके बाबा को छूने की कोशिस कर रहा है बाबा से आसिरवाद लेने की कोशिस कर रहा है और जब तक बाबा अंदर नहीं चले गए यानि जब आप देखें को ने चार्टर वीमान को घेर रखा था और काफी मसाकत करना परा टेक आप करने में काफी लोगों को हटाना परा और सबसे बड़ी बात है कि वहाँ पर एरपोर्ट ऑथरीटी के जो सुरच्छा करमी थे वो मौजू मौजूद थे लेकिन उनके सामने में सब कुछ हो रहा था लेकिन भगतों की संख्या इतनी जादा थी कि पुलीस उनके सामने बेबस नजर आ रही थी जी और जो बाबा बागेश्वर के जो ऑगनाइजिंग कमेटी है उनकी तरफ से कुछ का गया इसको लेकर जवाब देही तो उनकी भी बनती है जब आपने इतना बड़ा फंक इस घटना के बाद तो उनके तरफ से अभी तक कोई सवाल नहीं किया गया है और नहीं कोई जानकारी दी गई है लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा कि बाबा पांच दिनों का उनका दिब दरवार पटना में लगा था पटना से कड़ी पचीस किलोमीटर नौवत पूर म के बाद लोगों की या सरधालों की जो संख्यां थी वह लाकों में थी जिसका अंदाजा आयोजक को भी नहीं था और उसके बाद आयोजकों ने अलग से सुरच्छा की डिमांड की थी और उसके बाद बाबा की सुरच्छा बढ़ा भी दी गई थी लेकिन उसके बाद भी यह सुरच्छा में चूक दिखाई दी जो की एक बड़ी लापरवाही है और निश्ची तोर पर इसकी पूरी जिमेदारी जो है वह एरपोर्ट आथरीटी की जाती है क्योंकि एरपोर्ट के अंदर यह सारा चीज हो रहा था सबसे बरा सवाल है कि आखिर सैक्रो की संख्या मे लोग जो है वह रनवे तक कैसे पहुँचे कैसे उनको जाने की इजाज़त दी गई ती बिल्कुल बिल्कुल लोगों को जाज़त कैसे मिली और वहां पे जो सेक्यूरिटी गार्स खड़े वे थे वो क्या कर रहे थे आखिर मैं मैं आपका लास्ट कॉमेंट चाहूंगा सक किस तरह से देख रहे हैं क्योंकि इस तरह की तस्वीरें कभी देखी नहीं है देश ने कि रनवे पर लोग चले जाएं और वहां पर जवान खड़े हो कोई स्कैनिंग ने कोई सेक्यूरिटी ने तो यह कि जब बाबा का पॉर्ण निदारिफ प्रोग्राम था और किसी को भी इतने आशा नहीं थी कि इतने भारी प्रिसंक्या में रोज लोग आएंगे ददस लग लोग वहां पर आये हैं और जिस तरह के जाम होता था तो ठीक है जब वो आ रहे तो उसमें अगर आपने अच्छा प्लाम नहीं कियो ठीक है पर जब उनके चार दिन प्रोग्राम चले और जिस तरह की बीड आई एरपोर्ट पर पहुंच गई है तो असा नहीं कि इसको कंट्रोल नहीं किया सब रैपिड एक्शन फोर्स पुलिस के पास वह इसी तरह कि इस घट्नाओं को कंट्रोल करने के लिए होती है तो मैं समझता हु कहने कही एरपोर्ट तौरिल से भी चुक हुई है और बियार पुलिस से भी चुक हुई है उन्हें रैपिड एक्शन फोर्स बेजनी चीज़ थी जो कि इमीडिटल लोगों को वहां से क्लेर कर सिकते भी बिलकुल बड़ी चुक हुई है लापरवाई हुई है एरपोर्ट को रन्वे को बस्टॉप बना दिया था हजारों के संक्या में शादाले वहां पहुचे हुए प्लेन पे चड़े हुए अगर कोई बड़ा हाथसा हो जाता तब क्या ही अधिकारी जाकते तब कोई बड़ शुक्रिया आप सभी का इस सर्चाव में शामिल होने के लिए छोड़ा सा ब्रेक ले रहे है फौर नाजियूंगे देखते रहे हैं न्यूस 24